जो भगवान नंदी के कानों में कुछ केकर आते हैं बोले हो कभी कि सीधे बोल देते हो क्या जाकर नंदी के कानों में कहने कभी एक तरीका है आप लोगों को मालूम होगा ओट तरीका नहीं मालूम को जो वेलपत्री की जो डंडी रेती ना बीच का जो भाघ है जियानितिоеam तरीक धीजिदाड़ी सब्सक्राइब के दोपत्हाएं अर्सके दिख रहा है आप लोगों को यह दो डंडी यह बीच की दो पत्ती उसके बीच में जो डंडी का भाग होता है जब हम देवदी महादेव से कोई बात केने वाले होते हैं न कि बादा बहुत दुख्यों बाबा बहुत तकलीफ चल रही है बाबा मैंने एक कॉंपेटिशन एक्जाम में परिच्छा दिये बाबा मेरे जीवन में यह तकलीफ हो रही है बाबा तब इस बेलपत्री की जो यह डंडी होती है इस उंगली से इस अंगुष्ण से इस डंडी को पकड़ा जाता है और बाबा के करण में कहने से पहले यह हाथ को नंदी के उपर रखकर फिरम भाबा के नंदी के कानों में कहते हैं और चलते समय इस बेलपत्र को अशुक सुंदरी की जगा पर चड़ा कर बापी सजाते हैं देव अधिद्यों महादेव को पार्वति की पात मानना ही पढ़ती है और वो कहना ही और यह बेलपत्र की महत्रत अग यह जितना फल एक बेलपत्र की पत्ती में उतना क्योंतना फल हम आपसे फिर कहेंगे कभी मोका मिल जाए जिन्दगी में कभी तुमारे जीवन में अगर मोका मिले और कहीं बेलपत्री का ब्रक्ष मिल जाए जिसकी च्छाओं तुमारे ऊपर पढ़ रही हो तुमारे ऊपर कभी मौका मिले एक बेलपतरी का पत्ता मातर रखकर आप शिब जी का नाम लेकर जल भी अगर समर्थित कर रहे होना तो वह पारा जोतिल लिंग को जल चड़ाने के बराबर प्लपरदान करें कि एक बैल पत्री का पत्ता एक बैल पत्री का ब्रक्ष एक बैल पत्री के ब्रक्ष चाओं हमारे जीवन उस कृतार्ष कर देती है कि प्रतारथ एक फट्र आया देते हैं झाल झाल